ये ड्रॉक शाइच से होना चीए था मुझे टी आरपी दो क्योंकि अगर एक चीज जिसे हमारे देश के अल्मुस्ट सारे न्यूस चैनल्स औपसेस्ट हैं एडिक्टिड हैं वो है टी आरपी लेकिन एक्चुली में है क्या ये टी आरपी कैसे इसे मैन्यूपलेट किया जात हाल ही में मुंबए के पुलीस कमिश्नर ने अक्यूस किया था रिपबिक टी वी चैनल को टी यार पी मैणूप्लेट करने के लिए एक टी आर्पी स्कैंडल एक्सपोस किया था लेकिन हिरानी की बात यह सारी चीज़े आईए जानते हैं आज के इस वीडियो में एक्चुली अरनब के इस डायलोग की वज़े से मैं आपको नमस्कार दोस्तों बूलना भूल गया तो नमस्कार दोस्तों TRP का फुल फॉर्म है टेलिविजिन रेटिंग पॉइंट यह बेसिकली एक मैथड है या टूल है यह अंदाजा लगाने का कि कोई भी टेलिविजिन पर प्रोग्राम या टेलिविजिन चैनल कितना पॉपिलर है कितने लोग उसे देख रहे हैं जैसे यूट्यूब पर अगर आपका टीवी चैनल ज्यादा पॉपिलर है ज्यादा लोग उसे देख रहे हैं तो जो एड़टाइजर्स हैं आपके चैनल पर एड देने लग रहे हैं वो ज्यादा पैसे देना चाहेंगे आपको उन एड़्ट के लिए क्योंकि ज्यादा लोगों तक उनकी आड़ पहुंच रहे हैं एड़टाइजर्स ज्यादा पैसे देंगे तो आपके टीवी चैनल के पास ज्यादा पैसे आएंगे आपके पास ज्यादा पैसे आएंगे वैसे ये काफी जेनरलाइस स्टेटमेंट है सब कुछ एड़टाइजर्स के लिए नहीं होता है टीवी चैनल के हैं खुद और ये यूट्यूबर्स के लिए भी होता है मैं भी खुद यूट्यूब यूज देखकर अंदाजा लगाता हूँ कॉमेंट्स देखकर पता लगाता हूँ ओडियन्स का रियक्शन क्या है कहां मैंने गलत किया कैसे और इंप्रूफ कर सकता हूँ ये अपनी वेबसाइट पर हर हफ़ते रिजर्ट्स पब्लिश करती है कि हर टीवी चैनल के अलग-अलग सेक्टर्स में एंटेइन्मेंट के सेक्शन में इंग्लिश न्यूज के सेक्शन में Hindi News के section में कितने TRPs आए, कितने impression आए, कौन सा number 1 पे है, कौन सा number 2 पर है 2015 से पहले system थोड़ा अलग था, उसकी मैं आगे बात करूँगा लेकिन ये TRP calculate कैसे करी जाती है अब ऐसा तो है नहीं दोस्तों कि YouTube की तरह है जैसे हर YouTube वीडियो पे एक real time counter होता है कौन उन TV channels को देख रहा है, तो कितने views आ रहे हैं TV channel पे ऐसा कोई measurement का system नहीं है तो BARC क्या करता है, कुछ selective घर को लेता है, households को लेता है और उनके अंदर जाकर एक meter install करता है ये meter एक barometer होता है जो viewership record करता है कि जिन घरों के टीवी में ये barometer installed है इसे people's meter भी कहा जाता है उन घर में जो लोग उस TV को देख रहे हैं कितने time के लिए एक TV channel को देख रहे हैं वहाँ पे और कौन से TV channel को देखने लगे ये meter वो measure करता है और हर हफते इन meterों से जाकर reading ली जाती है कि कितने देर के लिए कौन सा channel देखा गया जिससे TRP निकलती है अब ये तो possible है नहीं कि B.A.R.C. जाकर देश के हर घर में ये barometer इंस्टॉल कर देगा people's meter इंस्टॉल कर देगा इसलिए इनोंने एक sample size चुना है वो sample size है 44,000 का यानि पूरे देश में करीबन 44,000 लोगों के घर में ये barometers लगे होए हैं जो TRP मेलिर करते हैं और इस sample size के basis पे statistically data निकाला जाता है कि अंदाजे से एक TV चैनल को कितना देश भर में लोग देख रहे होगे इसी reason से जो household select किये जाते हैं ये अलग-अलग states में, urban areas में, rural areas में अलग-अलग socio-economic condition के लोगों के घर में install किये जाते हैं ताकि statistically जो sample size है वो काफी variety का हुआ हमारे पास ये वही process है जो election से पहले exit polls में भी इस्तिमाल किया जाता है अब ऐसा तो है नहीं कि आप देश के हर voter से जाके पूछोगे कि आप किसको vote देना चाहरे हैं आपर और आप note down करोगे इसलिए एक sample size लिया जाता है कि हम एक sample लेंगे voters का उनसे पूछेंगे और उसके basis पे हम results को statistically exaggerate करके देखेंगे extrapolate करके देखेंगे कि देश का mood कैसा बन रहा है तो actually में देश में कौन लोग हैं जिनके घर में ये people's meter install किया गया है reality में दोस्तों इस चीज़ को secretive रखा जाता है नहीं तो अगर सब को पता होगा कि इस घर में ये people's meter install किया गया है तो हर कोई उस घर में जाकर bribe करने की कोशिश करेगा कि ज़रा थोड़ा रिश्वत ले लो और हमारा channel on रख लो ताकि हमारी TRP बढ़ जाए और ये research conduct कराना और actually लोगों के घर में जाकर ये barometers install करना ये काम BARC खुद नहीं करता है ये काम एक agency को दिया गया है Hansa Research Group जो लोगों के घर में जाकर ये barometers install करते हैं तो ये है पूरा process दोस्तों अब आप आप अलड़ी सोचने हैं लग गए होगे कि इस पूरे process में loopholes कहां है क्या कमिया निकलती हैं जिससे TRP को manipulate किया जा सकता है आईए जानते हैं सबसे पहला loophole तो यही है कि अगर आपने Hansa Research Group के employees के साथ दोस्ती कर ली या फिर ऐसे लोगों के साथ दोस्ती कर ली जो पहले employees हुआ करते थे Hansa Research Group में जो ये जानते हैं कि किन घरों में इन्होंने barometers लगाये थे इनको थोड़ी रिश्वत खिलाई या आपको बताएंगे कि एक्चली में कौन से घर है और फिर आप उन घरों में गए उन घर वालों को रिश्वत खिलाई कहा कि ये पैसे रखो आप और मेरा टीवी चैनल ओन करके रखना दिन और एक्जाक्ली यही लूपोल इस्तिमाल किया जारा था मुंबाई पुलीस के एकॉर्डिंग रिपब्लिक टीवी के दोवारा टी आरपीज को मेनिपलेट करने के लिए फॉर्मर एंप्लोईज जो हंसा रीसर्च एजनसी में काम करते थे उनको रिश्वत दी गई जिनोंने घर को अइडेंटिफाय किया कि इन घरों में बैरोमीटर्स लगे हैं घर वालों को तकरीबन 500 से 600 रुपे प्रती दिन दिये गए कि वो इस पर्टिकुलर चैनल को ओन रखें कितने घंटे के लिए ओन रखें ताकि उनकी टी आरपी बढ़े मुंबई पुलीस कमिशनर ने तो बकायदा ये भी कहा कि कुछ ऐसे घर जहां पर इंगलिश बोली भी नहीं जाती थी घर वालों को इंगलिश समझ में भी नहीं आती थी वहाँ पर भी इंगलिश न्यूस चैनल को ओन रखने के लिए कहा गया काफी घंटों तक ओन रखा गया ताकि उनकी टी आरपी बढ़े और इस स्कैम को एक्चुली में हंसा और बी ए आरसी ने खुदी नोटिस किया था और जाकर पुलीस में कमप्लेन करी थी और रिपब्लिक टीवी एकलोता चैनल नहीं है जिसको एक्यूस किया गया है मुंबई पुलीस के द्वारा दो और लोकल मराथी चैनल भी है एक है फक्त मराथी और दूसरा है बॉक सिनिमा चैनल मुंबई पुलिस के एकर्डिंग इन्होंने आलरी कुछ लोगों के एरेस्ट कर लिए हैं और बाकी इंवेस्टिकेशन कर रहे हैं रिपब्लिक टीवी के ओपर और अबबिसली रिपब्लिक टीवी इन सारी allegations को डिनाइ कर देता है पुलीस ने जो पहली F.I.R. दर्श करी थी उसमें नाम India Today का लिखा गया था, Republic TV का कोई mention नहीं था, लेकिन press conference में Mumbai पुलीस ने सिर्फ Republic TV का नाम लिए, हाला कि पुलीस ने बाद में इस चीज को clarify करके ये कहा कि हाँ नाम जरूर India Today का mention किया गया था F.I.R. में लेकिन जब witnesses से बात करी, accused से बात करी, तो India Today का बाद में नाम सामने नहीं आया, बलकि Republic TV का नाम सामने आया ये सब करने के लिए, तो actually में कितने घरों को रिश्वत खिलानी पड़ती होगी ऐसे TRP मैनिपलेट करने के लिए, जर्निलिस्ट अनिंदिय चकरवरती ने एक बड़ी interesting चीज बत 450 मीटर लगे हैं, जो English News देख रहे हैं, और on average 8 minute per day लोग spend करते हैं English News को देखने में, अब बात यह है दोस्तों कि TRP मेजर करते वक्त सिर्फ ये काफी नहीं है कि आप एक चैनल को देखने लग रहे हो, ये भी मेजर किया जाता है कि एक चैनल को कितनी देर तक देखा जा र करके, जिसे 10 लोग देखते हैं और वो 10 लोग 5 मिनट देखते हैं इस चैनल A को, वहीं दूसरी तरफ एक चैनल B है जिसको सिर्फ 3 लोग देखते हैं, लेकिन वो 3 लोग 30 मिनट के लिए on average देखते हैं, तो TRP की calculation में इस time को account में लिया जाता है, चैनल A के लिए 10 times 5 होता है 50 और चैनल B के लिए 3 times 30 होता है 90, तो चैनल B की TRP यहाँ जादा है, हाला कि सिर्फ 3 लोग उसे देख रहे हैं, लेकिन उसका watch time इतना जादा है, तो उसकी TRP आगे जादा होगी, कुछ गिने चुने TVs जिन में मीटर लगा हुआ है, अगर उन TVs पर किसी चैनल को बहुत जादा घंटों के लिए देखा जाएगा, तो उससे TRP की रेटिंग पे बहुत बड़ा फरक पड़ सकता है, तो अनंदे चकरवर्दी ने यही कहा कि क्यूंकि English News Channel का watch time सिर्फ 8 minute है on average, यहाँ पर आपको TRP scandal करने के लिए सिर्फ 3-4 घरों की जरुद है, जिने आप पैसे दोगे ज यहाँ पर घंटों के लिए English News Channel और क्यूंकि उनके घंटों तक एक कुछ जगाओं पर देखे जाएंगे कुछ TV चैनल तो उससे TRP पे बहुत बड़ा फरक पड़ सकता है, तो इन रियालिटी सिर्फ 4-5 घरों को मैनिपलेट करने की जरूद है, रिश्वत खिलाने की जरू अब यह इकलौता लूफोल नहीं है, दूसरा लूफोल यह है कि अगर आपको यह पता है Estimated की इस एरिया में मीटर वाले घर मौजूद है, तो आप क्या करेंगे कि वहाँ जो केबल ऑपरेटर्स मौजूद है, उनको रिश्वत खिला कर बोलिए कि यह जो हमारा Competition वाला चै क्या किया था, Dual Logical Numbers का इस्तिमाल किया, LCNs जिसे कहते हैं, Same Cable Operator पर इन्होंने Multiple Genres के अंदर अपने चैनल को रेजिस्टर कर लिया है, इसका मतलब क्या है, जब आप Remote से चैनल बदल रहे होगे, एक तो News के सेक्शन में चैनल बदलते बदलते Republic TV का चैनल आएगा, जब इंप्रेशन आए थे इस चैनल के इतने, दूसरा कई लोगोंने कंप्लेइन करी थी कि Republic TV अपने आप से ही एक लैंडिंग चैनल है, the default चैनल है जब आप सेट आप बॉक्स कोलते हो तो, TV ओन करोगे तो आपके सेट आप बॉक्स पर Republic TV अपने आप चलना शुरू हो जाएग तो 10-20 सेकिंड तक तो आप उसे कम से कम देखोगे ही, इससे इंप्रेशन रजिस्टर हो जाएंगे और TRP बढ़ जाएगी मीटर में लेकिन जैसा मैंने बताया, Republic TV एकलोता चैनल नहीं है जिसको अक्यूस किया गया है TRP मैनिपलेट करने के लिए Republic TV के आने से पहले भी, historically कई न्यूस चैनल को अक्यूस किया जाता था करने के लिए 2012 में NDTV ने एक्स्टिंग ऑपरेशन रन किया था जब इन्होंने पाया कि Field Employees TAM के रेटिंग्स को अपलिफ्ट करने में मदद करेंगे, TRP को बढ़ाने में मदद करेंगे 250 से लेकर 500 डॉलर पर हाउस देने पर TAM के आप पूछोगे, BARC से पहले TAM हुआ करता था इनका Ratings Agency जो TRP को मेजर करती थी लेकिन अगर हम 2012 से भी पहले जाएं, Dr. S.Y. क्योरेशी जी जो कि हमारे former Chief Election Commissioner रह चुके हैं और former DG भी रह चुके हैं दूर दर्शन के, इनका दावा है कि ऐसे TRP स्कैंडल इन्होंने 2002-2003 से भी देखे हुए उस समय इन्होंने अपने दोस्ते बात करी तो पता चला कि जिन घरों में ये TRP के मीटर्स लगाये जाते थे इन हाउस होल्ड्स को incentives दिये जाते थे कि एक नया pressure cooker ले लो या फिर एक नया dining set ले लो इसके बदले तो जरा सोच कर देखिए कितने टाइम से ये TRP के स्कैंडल चले आ रहे हैं यहाँ पर दाल में कुछ काला नहीं है, पूरी दाल ही काली है example के तोरपे मैं आपको दो चैनलों का एक comparison दिखाना चाहूँगा एक तरफ है Republic TV और दूसरी तरफ है NDTV अगर आप YouTube subscribers compare करोगे दोनों चैनलों के तो Republic TV के हैं around 35 lakh कुछ और NDTV के हैं 80 lakh से भी जादा आप app downloads compare करोगे NDTV के app downloads हैं 5 million से जादा और Republic TV के app downloads हैं 1 million इन दोनों चैनलों की websites पर कितने लोग विजिट करने जाते हैं Republic TV के लिए number 15 million unique visitors है और NDTV के लिए number कहीं जादा 80 million unique visitors से भी जादा है लेकिन इसके बावजूद भी इन तीनों comparisons में NDTV आगे है YouTube subscribers, website पर visits, app downloads लेकिन इसके बावजूद भी BARC की ratings के हिसाब से Republic TV number one channel है TV पर 77% इनका share है और NDTV का market share 1% से भी नीचे है तो ऐसा हो सकता है क्या कि एक TV channel इंटरनेट पर इतना जादा popular हो कि number one TV channel से कही गुना अच्छा हो website clicks में, YouTube views में, app downloads में लेकिन जब TV के TRP की बात आती है तो वो इतना जादा नीचे गर जाता है इसी से ही ये प्रूब हो जाता है दोस्तों कि ये TRP का system कितना बकवास है actually में काम नहीं करता है और ये चीज advertisers को समझनी बहुत जरूरी है companies को समझनी बहुत जरूरी है जो अपने पैसे spend करते रहते हैं इन TV चैनलों पर की लगेगा उन्हें इतने लोग उनकी आड देख रहे हैं लेकिन reality में लोग उनकी आड नहीं देखते हैं इसका solution यही है कि इन companies तक ये message पहुँचाए जाए आज कर digital media में इतने sources आ गए हैं चेक करने के लिए कि actually में viewership कितनी होने लग रही है कौन सा channel actually में ज्यादा popular है बड़ी असानी से compare किया जा सकता है अगर आप YouTube subscribers, YouTube views देखोगे websites clicks देखोगे, app downloads देखोगे सब बड़ा clear cut दिखता है इस TRP पर rely करना बंद करो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये video informative लगा होगा इस video को share किए ताकि हम ये message दूर दूर तक पहुचा सके advertisers के पास, companies के पास ताकि वो भी realize कर सके कि कैसे उनके पैसे की याँ पर बरबादी हो रही है और ये सारे news channels कैसे उनने बेवकूफ बनाने लग रहे है अगर आपको मेरा काम पसंद आता है मुझे support कर सकते हैं patreon.com slash drovrati पर या YouTube में member बनके join button click करके ताकि ऐसे ही और videos में आपके लिए future में बनाते रहों और return में आपको कई exclusive चीज़ें मिलेंगी जैसे की custom emojis या full interviews मिलते हैं आगले वीडियो में फिर दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद